हलो फ्रेंड गुड मॉर्मिंग आज के मेरे घर दिस्तरी लगा हुआ है यह काफी बड़ा रूम है जिसको हम लोग उप्योग में नहीं लापा रहे थे तो कि इधर से रास्ता बना हुआ था आने जाने का तो हम लोग इस ग्रिल को खुलवा के और दूसरे जगर रास्ता बन और इसमें एक दर्वाजा और है जिसे हम लोग बार में बंद कर देंगे अब इधर गेट लग गया है और अब दूसरे जगर ग्रिल लगेगा तो रास्ता बना रहे हैं दो दिन के बाद जब यह गेट खुलने लगा है उसके बाद उधर ग्रिल लगेगा और यह अच्छी तरह से सेट कर दिये हैं अब यहां वो जो ग्रिल खुला है उसको यहां सेट कर वाएंगे और यह इस रूम आने का दरवाजा था तो आधा दिवाल दे दिये हैं और उपर ग्रिल लगा देंगे ताकि अच्छा लगे अब दोनों तरफ गेट लग गया है यहां छोटा गेट लग गया है और यहां ग्रिल लग गया है और अभी कुछ काम और भी बाकी है और अच्छ अच्छा लग रहा है देखने में बाद में गेट को कलर कर देंगे अच्छी तरह से मरम्मत कराया गया है और ये भी गली था जो पहले ये गेट यहीं पे था लेकिन बाद में ये गेट कुछ कारण बस बंद कर दिया गया और ये ग्रील को वहां लगा दिया गया था लेकिन फिर सही जगह पे ये ग्रील लगा दिया गया है और जिस तरह से आपको बताये थे कि मेरा घर काफी बड़ा है और यहां ग्रील लगाएंगे अभी ग्रील को बनने के लिए दे दिये हैं तब तक उपर इटा चड़ा दिये हैं और अभी काम चल ही रहा है और यह अंदर जाने का दरवाजा हो गया है और इसमें कीचन से यह रूम आने का दरवाजा बनवाएं हैं जो काफी अच्छा लग रहा है और इधर कीचन में रेक भी बनवाएं हैं झाले के बनवाजा है यह धुए हो यह रόजा उनल से नल साभ लो भी होगा है यह मतलिकまぁ दित को और यह को यह को पो है वपर कारे रहा हीर मतारा लंग कृस्वाज है ड्सरे हैं अभी को लग खाफ जाता लेक सरह बあーकाराव तका पार्पया है